भारतिय जन्ता पार्टी ये मानती है कि व्यक्तिकत रूप से किसी के भी परिवार को टार्गेट ने किया जाना चाहिए लेकिन परिवार से अगर कोई राजनिती में है तो उसके उपर राजनितिक प्रशनतों उठाये जाएगी कि देखें इस सरकार को एक साल पूरा हुआ और एक साल की इस सरकार की उपलब्दी अगर कुछ होगी तो हमारी सरकार ने शुरू किये हुए कामों को स्ट्रे देना इसके सिवाए इस सरकार ने एक साल में कोई काम ने किया आज किसानों के ओपर बहुत बड़ा संकट है पूरे महाराश्ट में कही पर चक्रावाद के कारण कही पर असमय बारिश के कारण कही पर बाढ़ के कारण किसानों की फसल पूरे तरीके से खतम हो गई जो मुख्यमंत्री जी है कहते थे हमको मुख्यमंत्री बनाने का वचन दिया वचन दिया वो वचन तो उनको याद रहा लेकिन उन्होंने किसानों तक जाकर जो वचन दिया था कि आपको 50,000 और 25,000 रुपे हेक्टरी हम मदद क करेंगे वो वचन मुख्यमंत्री भूल गए और किसानों को खाशिये पे छोड़ दिया गया ये परिस्तिती एक साल में महाराष्ट के दिखाई पढ़ती है और एक अघोशित आपात का महाराष्ट में दिखाई पढ़ता है जिस प्रकार से कल दो जेजमेंट्स ये हमने देखे सुप्रीम कोट का अरणब गोस्वामी के मामले में और हाय कोट का जेज्मेंट कंगना रणावत के मामले में भले ही हम भी इन दोनों वेक्तियों के सारे स्टेटमेंट्स का समर्थन नहीं करते लिकिन जिस प्रकार से लोक तंत्र को समाप्त करके इनको टार्गेट किया गया इसका समर्थन नही आईना दिखाया है सरकार को जिस प्रकार से अरणब गोस्वामी इनके केस में सुप्रीम कोट कहता है चूकि उन्होंने सरकार के विरोत में भूमिका ली इसलिए उनको टारगेट किया गया और कुल अगर आप पूरा जेज्मेंट पढ़े तो मुझे लगता है इस सरकार को चुलू भर पानी में डूब मरना चाहिए इस प्रकार से सरकार को और सरकार के कामों को या जिस प्रकार से इसको हैंडल किया गया इसके ओपर टिपणी इसमें की गई है इतना ही नहीं कंगना रनाउत का जो घर तोड़ा गया उसके भी संदर्ब में बिल्कुल सिलसिलेवार हाइकोट ने कैसे कैसे घटना है घटी और कैसे केवल कंगना ने सरकार के खिलाफ ट्विट किये या भूमिकाली या वो बोदी इसके लिए उनका घर तोड़ा गया घर तोड़ना कैसे इल्लीगल था कैसे जान बुचकर उनको किसी कोट में जाने का आउसर न मिले इस प्रकार से इस घर को तोड़ा गया ऐसी सारी चीजे सिलसिलेवार लिखिये और साथ साथ शिवसेना के नेता शिस संजे राउत इनके बारे में भी टिपणी इसमें की गई है कि एक सांसद होते हुए इस प्रकार का उनका विवार अशोभनिय है और महानगर पालिका ने जिस प्रकार से बिल्कुल विंडिक्टिव कारवाई की उसके उपर भी इसमें बहुत कड़े शब्दों में प्रहार किया गया है तो मुझे लगता है कि एक साल में इस सरकार का व्योगार और बढ़ता हो इसका कच्चा चिठ्था या इसका एक जो हम कह सकते इसका एक किताब केवल ये दो जेज्जमेंट से हमारे सामने आता है और इतना है तो अलग-अलग प्रेस के लोगों पर मेरे पास तो लिस्ट है कितने पत्रकारों के उपर करवई की गई कितने एक्तिविस्ट के उपर करवई की गई तो एक अगोशित आपात काल सरकार के खिलाब बोलोंगे तो जेल में जाना पड़ेगा और मुझे ऐसा लगता है कि लोग तंत्र की हत्या एक प्रकार से इस सरकार के माध्यम से की गई सबसे महतुपुन बात ये है कि एक साल पूरा होने पर माननिय मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरेजी ने एक सामना को इंटर्वियू दिया हम यह अपेक्षा करते थे कि पिछले एक सालों में हमारे सामने क्या चुनोती आई उन चुनोतियों को हमने कैसे पूरा किया एक साल की हमारे अच्यूमेंट क्या है और आने वाले चार साल का हमारा रोड मैप क्या है किस प्रकार से महाराष् मंत्री मैंने देखे जब उनका एक साल पुरा होता है कोई भी साल पुरा होता है तो इस प्रकार से वो क्या किया यह बताते हैं और क्या करेंगे बताते हैं परंतो हमारे मुख्य मंत्री जी का इंटर्व्यू पहले से लेकर आखिर तक केवल धंकिया देने में समाप्त हो गया है वो केवल धंकिया दे रहे थे विरोधकों को दे रहे थे अन्ने लोगों को दे रहे थे मुझे बड़ा आश्चरे लगता है मुख्य मंत्री की कुरसी पर जब आप बैठते हो तो आप जो शपत लेते हो शपत में शब्द है अनुराग या द्वेश के बिना ऐसा एक शब्द है तो अनुराग या द्वेश के बिना हम सरकार को चलाएंगे सभी को समान नयाय देंगे कि शपत को भूल गए है और एक भी development की बात पूरे इंटर्व में उनसे हमको देखने को नहीं मिली जिस प्रकार का बयान जिस प्रकार का वक्ते वे वो कर रहे है मुझे ऐसा लगता है कि ये किसे भी मुख्यमंत्री को शुभा नहीं देता हमारी अपेक्षा है वो कहते हैं हम पात साल सरकार चलाएंगे जरूर चलाएंगे अगर आपसे बनता है तो आप पात साल चला लीजिए पर governance तो दिखाएं धमकियों के बरोसे थोड़ी state चलता है धमकियों के बरोसे थोड़ी राज चलता है तो governance के नाम पर एक साल जिरो है और इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि सरकार ने लोगों की अपेक्षाव को भंग किया है लोगों का विश्वाधात किया है लेटिस्ट अपडेट और खबरों के लिए TV1 इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले